हेलो फ्रेंड्स तो आज का जो हमारा वीडियो है वो है वी एच डी वर्चुल हार्ड डिस्ट एक्शली में होता क्या है कि यह हमारा ओप्रेटिंग सिस्टम है जब आप इस पर आते हो तो यह सामने हमारी ड्राइब शो होना शुरू हो जाती है ठीक है अभी क्या है कि अभी कोई भी आसानी से everyone can see your data तब उस आप केस में चाहते हो कि आपका data hide भी हो जाए और आपके पास में save भी हो जाए तब उस केस में option आता है वी एच डी का virtual hard disk कैसे काम होता है इसमें बताते हैं सबसे पहले आप computer option पर आएंगे right click पर जाएंगे manage option पर आएंगे disk management option पर आएंगे और सामने यह हमारे partition शो होना शुरू हो गया है c and d आप इसी option पर बापस जाएंगे right click और यहां पर option आएंगा create vhd का इसने कहा कि आपकी file कहां पर save हो अब यहां पर एक चीज होगी कि यह जो हमारी vhd होती है न यह एक हमारी file से attach होगी जिसका extension भी dot vhd ही होगा यह file अगर मैं d के अंदर save करता हूँ यह file अगर मैं यहां पर एक c है और एक d है अगर यह file मैं d के अंदर save करता हूँ तो vhd का space d से cut होगा और अगर यह c के अंदर save होगी तो फिर space c से ही cut होगा ठीक है तो मतलब कि जिस partition में आपकी file save होगी और vhd का space वहीं से ही cut होता है तो अभी के लिए अभी हम लोग d के अंदर आ जाते हैं हम browse option पर आ जाते हैं और जैसे मैं यहां पर यह तो अभी हम d के अंदर आ जाते हैं file का नाम क्या हो हमने का जी file का नाम हो हमारा aa ठीक है you can give any name and save it इसके बार में उसका size क्या हो तो size यहां पर टेरा बाइट तक options हैं बट प्रैक्टिकल के लिए I just give only one gb क्योंकि जितना ज़रा size होगा यह बनने में उतना ही time इसमें लगेगा हम इसमें आ जाते हैं और ok पर आ जाते हैं और यह देखिए यहां काम होना शुरू हो चुका है file का नाम हमारा aa.vhd था जब यह सामने आपके ऐसे शो होना शुरू हो जाएगा पहले आप इस पर आएंगे एक यहां पर अभी red color का यह जो sign आ रहा है इसको right click करना होगा और initialize disk पर आना होगा और ok पर आना होगा यह sign हमारा हट जाएगा फिर आप इसमें अपने partition को बनाएंगे तो हम आ जाते हैं new simple volume simple next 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 और finish देखिए एक partition यह format भी हो गया और यह G नाम का एक partition यहां पर शो होना शुरू हो गया यह रहा अब इस partition में आप कुछ भी अपना personal data you can save here जैसे कि example के लिए I just save a folder and give any name important ठीक है और इसके अंदर कोई भी file पके रहा I can save मतलब इसके अंदर कोई भी audio, video, file, software you can save anything तो example के लिए I just save a file और अभी क्या क्या है कि अभी आप अपने data को आसानी से देख सकते हो यह रहा आपका data और यह you can see अब अगर आपको अपनी drive को छुपाना है तो छुपाने के लिए आप वापस इस option पर जाओगे और यहां पर आएंगे और sorry आप इस option पर जाओगे और आप जाएंगे detach vhd option पर और यहां पर ok अब देखे सामने वो चिर अभी आपकी hide हो जाएगी कहां गया वो यहां पर यह proof देख लिए अब जो हमारी file थी वो थी aa.vhd यह जो file है इसका size 1GB है data हमेशा इसी file के ही अंदर होगा तो इस file से ही सारा काम होगा अगेन अगर आपको अपने partition को लेकर आना है तो आप सेम उसी option पर जाएंगे और यहां पर अब आपका option आएगा attach vhd browse पर आके वो file कहां पर है वो file हमारी यह रही और अगर आप read only option में अगर आपका tick होता है तब इस case में क्या चीज़ होगा कि जब भी आपका कोई जब कोई भी आपके partition के अंदर आएगा तो ना तो वो कुछी folder को बना पाएगा देखिए यहां पर new को option हट चुका है और ना ही वो किसी data को भी हटा पाएगा तो एक्जामपल के लिए अगर हमें इसको हटाना हो तो देखिए delete इसमें option अभी आपका आया ही नहीं है तो य detach option पर आईए और ok option पर आईए दाके तो विएच डी ये इसी file के अंदर ही हर चीज़ सेव होगी अगर ये file हमारी delete हो जाती है तो data भी हमारा loss हो जाएगा तो इस file को आपको ऐसी जगे hide करके रखना है कि जहां पर कोई भी आसानी से ना पहुँच पाएगा तो आप अपने personal data को ऐसे hide कर सकते हो ok thank you so much for see this video और आकरी में ये मेरा channel है be expert in technologies और guys आकरी में इसको आप subscribe किजिए और वीडियो को like किजिए share किजिए और please comment भी किजिए और जब आप इसे subscribe करेंगे तो ऐसी ही trick जब भी मैं upload करूंगा तो वो सबसे पहले आपके पास पर ही आप आएंगी ok thank you so much for watch this video